अब इस सीज़न में सिंघाड़े आने वाले हैं जो कि टेस्ट में बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं और स्पेशली इस वेदर में खाना भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि क्या प्रेगनेंसी के दौरान आप सिंघाड़े खा सकते हैं, कितने सिंघाड़े खा सकते हैं, किस फॉर्म में खा सकते हैं, क्योंकि सिंघाड़े कई फॉर्म में कंज्यूम किया जाता है, रॉ भी कंज्यूम किया जाता है, सिंघाड़े का आटा भी आता है, आ, साथ ही साथ सिंघाड़े की खीर भी बनाई जाती है, दलिया भी बनाया जाता है। तो बहुत सारे फॉर्म्स होते हैं, तो आप किस फॉर्म में सिंघाड़े को कंज्यूम कर सकते हैं, दिन के किस समय करना चाहिए और क्या आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं अगर आप सिंघाड़ा प्रेगनेंसी के दौरान खाते हैं या किस ट्राइमेस्टर में खा सकते हैं। तो बहुत सारे सवाल हैं, उनका आंसर हम इस वीडियो के माध्यम से आपको देने की कोशिश करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Pregnancy Care India को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि क्या प्रेगनेंसी में सिंघाड़ा खाना सेफ होता है या नहीं। तो जी हाँ, ये बिल्कुल सेफ होता है। सेफ ही नहीं बल्कि आपकी प्रेगनेंसी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। या फिर आप प्रेग्नेंट होना चाह रहे हैं, कंसीव करने के लिए ट्राई कर रहे हैं और आपको कंसीव नहीं हो रहा, तब भी सिंघाड़ा आपको बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है। सिंघाड़ा जो है वो कंसीव करने में हेल्प करता है लेडीज़ को। साथ ही साथ ये बच्चे के जो स्टार्टिंग का डेवलपमेंट होता है, प्लेसेंटा का जो स्टार्टिंग का डेवलपमेंट होता है, उसकी ग्रोथ में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। सिंघाड़े में iron, potassium, folic acid, vitamin C, vitamin A, बहुत सारे ऐसे मिनरल्स एंड you know आपको विटामिन्स मिलते हैं जो कि आपकी प्रेगनेंसी को बहुत ही ज़्यादा तंदुरुस्त बनाते हैं। तो क्या सिंघाड़ा आपके लिए प्रेगनेंसी में सेफ़ है? जी हाँ, बिल्कुल पूरी तरीके से सेफ़ है। अब बात करते हैं कि आपको प्रेगनेंसी में एक दिन में कितना सिंघाड़ा आप कंज्यूम कर सकते हैं। आप एक दिन में एक मुट्ठी भर सिंघाड़ा जो पील किए हुए होते हैं वो आप कंज्यूम कर सकते हैं। सिंघाड़े की अगर मैं कंज्यूम करने का समय की बात करूं तो आप इसको अपने डे टाइम में खाइए, मतलब नाइट में आप इसको खाने से अवॉइड करिए। लाइक दो तीन बजे से पहले पहले आप इसको कंज्यूम कर लीजिए। एक मुट्ठी भर के पील्ड सिंघाड़े आप कंज्यूम कर सकते हैं। प्रेगनेंसी के कौन से ट्राइमेस्टर में आप खा सकते हैं? तो प्रेगनेंसी के आप किसी भी ट्राइमेस्टर में खा सकते हैं, बट सबसे ज़्यादा जो हेल्दी माना जाता है वो होता है फर्स्ट ट्राइमेस्टर, ऑल्दो ये नुकसान किसी भी ट्राइमेस्टर में आपको नहीं करेगा। कुछ कुछ परिस्थिति है जब आपको सिंघाड़ा नहीं कंज्यूम करना चाहिए, जैसे कि अगर आपका लास्ट ट्राइमेस्टर चल रहा है, लाइक आपका सेवन सेवेंथ मंथ स्टार्ट हुआ है, तो आप सिंघाड़े को मत कंज्यूम करिए क्योंकि ये समटाइम्स जो है कॉन्ट्रैक्शंस इंड्यूस करने में भी हेल्प करता है। तो आप इसको नाइन्थ मंथ में कंज्यूम कर सकते हैं, बट सेवेंथ मंथ में आपको ये अवॉइड करना चाहिए। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की समस्या है तो भी आपको अवॉइड करना चाहिए। अगर आपकी ब्लड प्रेशर की मेडिसिन चल रही हैं तो भी आपको सिंघाड़ा कंज्यूम नहीं करना चाहिए क्योंकि ये बीपी को लो करने में हेल्प करता है। बट अगर आप मेडिकेशंस पे हैं और मान के चलिए आप ऑलरेडी ब्लड प्रेशर को लो करने वाली मेडिसिन खा रहे हैं तो बहुत ज़्यादा ब्लड प्रेशर आपका लो हो जाएगा, जिसकी वजह से आपको चक्कर आना या बेचैनी महसूस हो सकती है। तो अगर ब्लड प्रेशर की मेडिसिन चल रही है तो डॉक्टर से सलाह लें। इसके अलावा अगर आप सिंघाड़ा खा रहे हैं तो हमेशा बहुत अच्छे से वॉश करिए। पील करने के बाद में भी इसको आप थोड़ा सा वॉश करके ही खाइए। जो अगली इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि सिंघाड़ा खाने के बाद में आपने कभी भी पानी नहीं पीना चाहिए। एटलीस्ट फोर्टी मिनट का आपने गैप रखना चाहिए सिंघाड़े खाना या फिर किसी पानी किसी भी तरीके का पानी पी रहे हैं, नारियल पानी हो गया, नॉर्मल पानी हो गया, ल्यूकवार्म वाटर हो गया, किसी भी तरीके का वाटर पीने से आपको एटलीस्ट फोर्टी मिनट का गैप ज़रूर रखना चाहिए। सिंघाड़ा कैसे खा सकते हैं आप? सिंघाड़े को पील करके खाने में भी बहुत मज़ा आता है। आप सिंघाड़े के आटे की रोटी, पूड़ी या पराठा बना के भी खा सकते हैं। आप सिंघाड़े के दलिया बना सकते हैं, खीर बना सकते हैं। सिंघाड़े के आटे का हलवा भी बना के खाया जा सकता है या फिर किसी तरीके की मिठाई भी बनाई जा सकती है। तो सिंघाड़े का आटा आप किसी भी तरीके से कंज्यूम कर सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और सिंघाड़ा प्रेगनेंसी के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे इस चैनल pregnancy care India को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए मिलती हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye and take care.